बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ aloo matar gajar ki sabzi, my favourite, very very tasty delicious recipe, easy recipe. और आप इसको बनाएं और मुझे तो ये ना डेली अगर मिले ना नाश्ते के टाइम, तो वो जो हल्की घी वाली रोटी होती है ना, वो आ, मतलब पराठे टाइप की, वो और इसके साथ चाय और मैं डेली खाऊं, इतनी मज़े की लगती है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं <laughs> रेसिपी बनाना। तो मैंने लिए हैं ये आधा किलो आलू, ठीक है, और आधा किलो ही मैंने मटर ली है और आधा किलो से कम थोड़ी सी मैंने गाजर ली है, दो दरमियानी साइज़ की प्याज, चार दरमियानी साइज़ के टमाटर, हरा धनिया और वन टेबल स्पून पीसी हुई मिर्च, वन टेबल स्पून नमक, हाफ़ टेबल स्पून Garam Masala, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी और आधा पाव दही, लहसुन अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून और थोड़ी सी हरी मिर्चें और टेस्ट अकॉर्डिंग, और ज़ीरा लीजिएगा एक चम्मच भरकर। और हमें चाहिए तीन ढाई चम्मच, ठीक है, ढाई चम्मच हमें चाहिए कुकिंग ऑयल, ठीक है। आप ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद है ज़्यादा ऑयल तो। और फिर इसे प्याज को डाल के आपने फ्राई कर लेना है, ब्राउन नहीं करना, पिंक पिंक सा फ्राई करना है। और फिर डाल देने हैं इसमें टमाटर, लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे करना है मिक्स। इसे अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है और फिर इसमें डाल दीजिएगा तमाम मसाले, नमक, मिर्ची, हल्दी और Garam Masala, और अच्छे से करिएगा इसे मिक्स, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट बेस यही है, क्योंकि ये हमारा मसाला है, ठीक है। तो आपने इसको अच्छे से ना पकाना है, ठीक है। ये जितना अच्छा टेस्टी पकेगा तो आपकी जो सब्ज़ी ना उतनी ही लाजवाब होगी। और इसमें हम दही डाल देंगे, ठीक है, और दही डाल के इसे अच्छे से आपने कर लेना है मिक्स और इसे दस मिनट के लिए आपने ना दम पे रख देना है लो फ्लेम में। और दस मिनट बाद देखिए हमारे टमाटर और प्याज सॉफ्ट हो गई है, तो डाल दीजिए इसमें आलू, मटर, गाजर और हरी मिर्चें। हरी मिर्चें आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है, जिससे ज़्यादा तेज़ मिर्चें पसंद है तो वो ज़्यादा इसमें मिर्चें डाल लें, लेकिन मैंने बिल्कुल हल्की मिर्चों वाला बनाया। और थोड़ा सा पानी डाल के इसे आप दे दीजिए पंद्रह मिनट का दम, ठीक है, लो फ्लेम में। पंद्रह मिनट बाद ये देखें ये भी हमारी डन नहीं हुई है, तो इसमें इस स्टेप में हम डालेंगे ज़ीरा, ठीक है, आपने ज़ीरा डाल देना है इसमें। और फिर इसमें ना आपने हरा धनिया डाल के फिर इसे आपने दस मिनट का दम देना है लो फ्लेम में, ठीक है। ये बेसिक पॉइंट है, सारा मसाला डाल के लोग दे देते हैं और दम बन जाती है, लेकिन इससे जो है ना बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है और लुक वाइज सब सब्ज़ी बहुत ज़बरदस्त लगती है। तो बन गई है हमारी सब्ज़ी और बहुत ही मज़ेदार बनी है। और मेरी तो ईद हो गई है क्योंकि my favourite vegetable aloo matar gajar, और इसके साथ आप मेथी भी डाल लें तो बहुत ही लजीज हो जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा जो न्यू है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।